नमस्ति रदे रदे गोड इबनिंग कैसे हो आप सब उम्मीद करते हो सब अच्छे होंगे सस्थ होंगे मस्थ होंगे अज दिन है शनिवार और तारीक है 9 मार्च और होली बहुत करीब आ चुकी है और हमारी जो सब्जिया है न सब्दी वाली गोवी जा रही है जैसे काजर है मुली है और कोबी है वैसे तो हर सीजन में अब सब सब्जी मिलती है लेकिन फिर भी हर सब्जी का हर पल का एक सीजन ह होता है तो मैंने सोचा कि यह जब जा रही है काजर है मुली है को भी तो क्यों नहीं इनको थोड़ा सा स्टॉक करके रखा जाए अचार के रूप में तो आज मैं बनाने वाली हूं मिक्स बेज अचार जिसमें काजर हूली कोभी पपीता कच्छ पपीता मतलब शामिल होगा और हरी मेर्श लहशुन सोचा चलिए आप सबके साथ में से अभी कर देती हूं क्योंकि कि किसी को अचार खाना बहुत पसंद होता है तो जैसे कि मेरे आभी मुझे बहुत पसंद है और सब लोग तो मतलब थोड़ा वहती खाते हैं लेकिन मैं मुझे अचार खाना बहुत पसंद है चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो जो जो सबजियां आपको डालनी है अचार में सभी को अच्छे से धो लीजिए चील लीजिए काट लीजिए तो यह है कच्छा पपीता जिसका मैंने आदे पपीता का यूजिए किया है अचार में तो हम अच्छे से इसको दो लेंगे फिर हमने छेल लिया है जो छिलका होता है पूरी तरह से हट जाना चाहिए बिल्कुल भी ग्रीन पार्ट इसमें नहीं रहना चाहिए और छिलका के छिलने के बाद पिर अंद जो आपकीता हमने यूज़ किया है चाहर में उसको मने काट लिया है आदा हमने हटा दिया है जिसके थाष्ज की अमकल बनाएंगे ons के बाद और सब्चेव को भी हमने अच्छे से धोल लिdag चीला, काट लिए, मूली गाजर आझाह और गोवी थोड़े स्वर्ट लेस्षू भी हमने छीला हुआ है थोड़ी सी हरी मिर्च का भी यूज किया है तो जो भी सबजें आपको यूज करनी है सभी को अच्छे से काट लीजे धो लीजे उसके बाद अब हम चलते हैं गैस की तरफ तो एक कड़ाई में हमने पानी वॉयल किया है और पानी जब अच्छे से वॉ कर देंगे और ढख देंगे वज़ 5 मिरच तक हम ऐसे ही इसी पानी में पड़ी रहने देंगे बहुत ज़्यादा हमें बॉयल नहीं करना है डालते ही हमने गैस को आफ कर दिया था तो इसी तरीके से हमें सारी सबजियों को इसी तरीके से थोड़ा सा स्टीम कर लेना है हमारी सारी सबजियां जो बॉयल हो चुके हैं चट पे हमने एक कॉटन के कपड़े पे इनको दूप में फैला दिया एक घंटे के लिए और एक घंटे के बाद हम नीचे ले आए हैं अच्छी तरह से इनका जो मॉश्चर था पानी था वो सूख चुका है सारा तो सबजिया अच्छी तरह से शूख चुकी हैं बहुत ज्यादा करना है पानी सुख आना है उनको ड्राय करना है बहुत जादा में नहीं सुख चुकी है और मैंने दिखाया कि मैं चट से नीचे वी लेके आगई हूं तो अब चलते हैं आप करते हैं इसके लिए मसाला तेयार है 2 चमप सौफ दनिया सौफ को हमने 2 चमप लिया है और दनिया को लिया है एक चमप और यह छा Kansas जाला है डालोंगी में तोड़ सही जालूंगी मैंथि मैंथि को च्वाद हम ज्यादा नहीं डालना है थोड़ा शागा आ है वस कि खुष्वू के लिए के सर्षों हमारी पहले से रखी हुई है पिसी यानि की दरी हुई बस बस हल्का सा इनको गरम करना है बहुत ज्यादा रोष्ट नहीं करना है हल्का सा गरम करना है जिरा हमारा भुना हुआ रखा है इसलिए मैंने आपके पास नहीं है तो आप इसमें जीरा भी थोड़ा सा रोस्ट कर लें अब इस तेल को हम गरम करेंगे फिर ठंडा करेंगे जब तक हमारा तेल गरम हो रहा है तब तक हम इस मसाले का पाउडर बना लेते हैं तो हमारा जो ओयल था वो अच्छी तरह से करम हो चुका था फिर ठंडा भी हो चुका है तो अब हम मसाला को मिलाएंगे तो हमने जो सबजें रखे होई हैं उनमें हरी मेच और लेचन को भी मिक्स कर दिया है क्योंकि लेचन और इमेच को हम बॉयल नहीं करते हैं उसके बाद जो हमने मसाला पीसा था वो एड़ कर दिया है और अब इसमें हम एड़ करेंगे थोड़ी से अजवाइन ज्यादा नहीं करना है थोड़ा ही करना है एक चोटी चमच बानके चलिएगा फिर जैसे आपके अचार की कॉंटिटी हो इस हिसाब से करिए टेस्ट के अकॉर्डिं चुटी चमच बुना हुआ जीरे का पाउडर अगर आपके पास बुना हुआ जीरा पाउडर नहीं है तो जब आपने मसाला भुना था ना तो उसी में जीरा एड़ कर लीजिए कच्छा जीरा और उसके बाद हमने कश्मीरी लाल मिर्श एड़ की है एक चमच और चार और हेंग का यूज किया है क्योंकि हेंग हमारी काफी स्टॉंग थी मैंने इसलिए चुटकी बर किया है एक चोटी चमच का लौंजी का यूज किया है और दो चमच हमने यहां पर हल्री का यूज किया है सभी मसाले हमने एड़ कर दिये हैं आब हम इसमें तेल एड़ तो चार चमच हमने तेल का यूज किया है, चार चमचिया हो लेंगे, सभी को मिक्स करेंगे और उसके बाद हम एक नीवू का रसेट करेंगे, जिसे हमारे अचार में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आने वाला है, और हमारा अचार खराब ना हो, इसलिए हम इसमें 2-3 चमच हम अचार रखना है, तो थोड़ा सा चरूर एट करें, मैंने 2-3 चमच बनेगर का यूज किया है, जिसे हमारा अचार जो आना काफी काइम तक चलता है, खराब नहीं होता है, सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे, और हमारा अचार रेडी हो गया है, इसको हम भरके रख लेंगे एक डिपे में, तो अचार पैसे तो आप काच की वर्तन में रखें, तो बहुत अच्छा रहता है, नहीं तो प्लास्टिक के में भी रख लो, तो उमीद करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी, और मैंने कोशिस किया कि मैं बहुत आसान तरीकी से, सिंपल तरी आप भी रखेगा, सब्जियां जा रही हैं, इनको स्टॉक करिएगा, और हर सी जब मैं इन सब्जियों का आनंद उठाए, खाईए, क्योंकि जब अचार की रूप में आपकी घर में सब्जियां रखी होगी, तो आप इनको खाएंगे, तो उमीद करती हूँ, आपको क्याल रखिएगा, मिलते हैं कल,